तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि Blogger पे जो है post kaise likhi जाती है, ठीक है, और इस चीज़ के जो है पूरा मैं जानकारी दूंगा। दोस्तों यहाँ पे जो है आप एक भी पोस्ट अगर अच्छी तरीके से आप लिख लेते हो, अगर वो पोस्ट वायरल हो जाता है तो आप जो है लाखों रुपये कमा सकते हो, ठीक है। जैसे कि मैं अभी थोड़ा देर में आपको बताने वाला हूँ कि एक पोस्ट जो है एक भाई ने किया और वो पोस्ट जो है वायरल हो गया और एक पोस्ट से सिर्फ जो है उसने एक लाख रुपये कमा लिया है, ठीक है। तो मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। मगर इससे पहले मैं आपको बता दूं यहाँ पे कि देखिए यहाँ पे जो अगर Blogger पे पोस्ट जो लिखी जाती है तो उसमें जो होता क्या है कि टाइटल देना पड़ता है अच्छी तरीके से, और उसके बाद जो है उसमें पोस्ट लिखना पड़ता है, उसके बाद जो है टैग देना पड़ता है। तो कैसे जो है ये सब करना है और जेन्युइन तरीके से वो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। मगर इससे पहले जो है मैं आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को Like कर देना है, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो इस चैनल को Subscribe कर लेना है। तो चलिए अब आपसे ज़्यादा टाइम लेंगे नहीं, आप करते हैं शुरू। तो सबसे पहले जो है मैं आपको एक पोस्ट दिखाता हूँ, ठीक है, जो कि वायरल हुआ है और उस पोस्ट से जो है उस भाई ने जो है लाखों रुपये जो है कमा लिया है, ठीक है। तो चलिए मैं सबसे पहले जो है यहाँ पे सर्च करूँगा। तो जैसे कि यहाँ पे गूगल ओपन हो चुका है तो यहाँ पे जो है मैं सर्च करूँगा। तो यहाँ पे मैं सर्च किया हूँ Kine master no water mark, ठीक है, क्योंकि उस भाई ने जो है काइन मास्टर से ही रिलेटेड पोस्ट जो है यहाँ पे अपलोड किया है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आ जाता है उसका पोस्ट, जो कि मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे जो है आप देख सकते हो कि ये जो है भाई जुन्नू की टेक है, ठीक है। इस इसके वेबसाइट का नाम है जुन्नू की टेक डॉट कॉम, ठीक है। तो इस भाई ने जो है काइन मास्टर से रिलेटेड पोस्ट यहाँ पे डाला था और जो है गूगल के सर्च में आ गया, ठीक है। और आ गया तो ये पोस्ट जो है समझ लो कि वायरल हो गया और इस पोस्ट पे जो है व्यूज़ कितना आया है वो चीज़ मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पे आप ये देख रहे हो, तो जैसे कि यहाँ पे देख रहे हो कि ये वेबसाइट जो है सही तरीके से ओपन हो गया और मैं आपको जो है पोस्ट जो है लिखने का तरीका मैं इसमें बताऊंगा, तो आप जो है लाखों रुपए कैसे कमा सकते हो, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे ये ऐड जो देख, देख रहे हो, ये ऐड जो है अगर आपके वेबसाइट पे लगता है तो ये एडसेंस का ऐड होता है, ठीक है। यहाँ पे जो है ज़्यादा अगर क्लिक होता है तो आपको जो है ज़्यादा पैसे मिलते हैं, अगर कम क्लिक होते हैं तो कम पैसे मिलते हैं, ठीक है। बात यहाँ पर ये आ जाती बात यहाँ पर ये आ जाती है कि अगर आपके इस ऐड पे जो है नहीं भी क्लिक होते हैं तो भी पैसे मिलते हैं, लेकिन उसके कम पैसे मिलते हैं, अगर इस पे क्लिक होता है तो उसके ज़्यादा पैसे मिलते हैं, ठीक है। तो इसी तरीके से जो है यहाँ पे जो है नीचे भी ऐड आपको दिख जाएगा, जो कि ये वाला ऐड है, ठीक है। उसके बाद ये ऐड है और उसके बाद ये ऐड है, ठीक है। तो इसके जो है पैसे मिलते हैं वेबसाइट बना के उस पर।
पोस्ट जब करोगे तो, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो है काइन मास्टर से जो है रिलेटेड ये भाई ने जो है ये पोस्ट डाला था, ठीक है। तो इस पे जो है व्यूज कितना आया है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक लाख सत्ताईस हज़ार तीस व्यूज आया है, ठीक है। अगर आपके भी पोस्ट पे जो है इतना व्यूज आता है तो आप भी जो है लाखों रुपए कमा सकते हो, ठीक है। तो इसी चीज़ के बारे में आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से जो है आप अपने वेबसाइट पे जो है पोस्ट लिखोगे तो वायरल होगा, ठीक है। तो चलिए मैं सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ पोस्ट लिखने का तरीका, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये जो है मेरा वेबसाइट जो है ओपन हो गया। अगर आपका वेबसाइट नहीं बना हुआ है तो कोई बात नहीं, इसके लिए जो है यहाँ तक आने के लिए, जैसे कि ये पेज जो मैं ओपन कर रखा हूँ, इस पेज तक पहुँचने के लिए एक वीडियो का लिंक जो है मैं इस डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, वहाँ पे जो है आप क्लिक करोगे उस वीडियो को ओपन, तो उसमें जो है मैं आपको जो है स्टेप बाय स्टेप जो है वेबसाइट बनाने की जो है जानकारी दे दिया हूँ। और वेबसाइट बनने के बाद जो है होता क्या है कि आप जो है इस पेज तक जो है पहुँच जाते हो, ठीक है। जब इस पेज तक पहुँच जाते हो तो इसमें सिर्फ होता क्या है कि आपको जो है पोस्ट लिखना होता है, ठीक है। तो वही पोस्ट में लिखने का तरीका मैं इस वीडियो में बताऊँगा, ठीक है। तो चलिए पोस्ट लिखने के लिए जो है सबसे पहले हमें करना क्या होगा, लेकिन उससे पहले जो है यहाँ पे आपको बता देता हूँ कि अभी जो वेबसाइट बना हुआ है तो ये अभी सिंपल वेबसाइट है, इसमें अभी जो है कोई पोस्ट नहीं हुआ है। तो एक बार जो है देख लेते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये वेबसाइट ओपन हो चुका है। अब यहाँ पे जो है आपको कोई पोस्ट जो है हुआ नहीं मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे हमने जो है कोई पोस्ट लिखा ही नहीं, ठीक है। मैं सिर्फ आपको एक वीडियो में जो है वेबसाइट बनाने का तरीका बताया था और इस वीडियो में जो है आपको पोस्ट लिखने का तरीका मैं बता रहा हूँ, ठीक है। जो इसमें आपको मैं बताऊँ कि वेबसाइट कैसे बनाना है, इस पेज तक कैसे आना है, तो उस वीडियो का लिंक जो है मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूँ। उस वीडियो को देख के आप जो है बहुत ही आसानी से अपना वेबसाइट बना सकते हो और यहाँ तक पहुँच सकते हो, ठीक है। तो चलिए अब जो है मैं इसमें पोस्ट लिख लेता हूँ। तो पोस्ट लिखने के लिए जो है यहाँ पे करना क्या होगा कि यहाँ पे आप जो देख रहे हो इस प्लस के आइकॉन पे आपको क्लिक करना होगा। तो क्लिक होने के बाद जो है यहाँ पे इस तरीके से जो है आपके सामने पेज ओपन होके आ जाएगा, ठीक है। अगर आप यहाँ पे जो है पोस्ट लिखते हो, ठीक है, सच में यार अगर वह वायरल हो जाता है, जिस तरीके से मैंने आपको बताया कि उस पर जो है एक लाख बारह हज़ार जो है कुछ व्यूज़ था, अगर उतना आ जाता है तो आप भी जो है लाखों रुपए कमा सकते हो। और इतना ही नहीं, अगर आप इसमें जो है दस पोस्ट करते हो, ठीक है, तो दस दस पोस्ट, दसों पोस्टों पे अगर उतना उतना व्यूज आ जाता है तो सोच लो आप कितना कमा सकते हो, ठीक है। लेकिन चलिए मैं इसमें सबसे पहले आपको जो है पोस्ट लिखने का तरीका मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे जो है सबसे पहले आपको करना क्या है कि कोई सा भी पोस्ट आपको लिखने से पहले यहाँ पे उस पोस्ट का जो है टाइटल देना पड़ता है। तो चलिए मैं यहाँ पे लिख देता हूँ टाइटल।
तो चलिए यहाँ पे जो है मैं एग्जांपल के लिए टाइटल लिख दिया हूँ कि Youtube चैनल कैसे बनाए, ठीक है। तो चलिए उसके बाद आपको करना क्या होता है कि आपको जो है एक थंबनेल लेना पड़ता है, ठीक है, एक फ़ोटो लेना पड़ता है। तो फ़ोटो लेने के लिए आपको करना क्या होगा, इस पर क्लिक करना पड़ेगा। इस पर क्लिक करने के बाद जो है यहाँ से आप जो है फ़ोटो ले सकते हो। यहाँ पे जो है अपलोड फॉर्म कंप्यूटर पे क्लिक करके, ठीक है। अगर आप मोबाइल में यूज करते हो तो आपको करना क्या होगा कि आपको जो है क्रोम ब्राउज़र को यूज करना होगा और उसमें जो है आपको एक डेस्कटॉप साइट का ऑप्शन मिलेगा। वहाँ पे जब आप क्लिक करोगे तो ये जो है डेस्कटॉप साइट में हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आप जो है गैलरी से भी जो है फ़ोटो ले सकते हो और उसके बाद जो है यहाँ पे अपलोड फॉर्म कंप्यूटर पे क्लिक करके और उसके बाद जो है आपको यहाँ पे ब्राउज़र पे क्लिक करना होगा। ब्राउज़र पे क्लिक करते ही यहाँ आपको जो है एक फ़ोटो ले लेना है। अगर आपके मोबाइल के गैलरी में अगर जो है ओपन होगा तो यहाँ पे जो है एक फ़ोटो ले लेना है। तो ये वाला जो है मैं फ़ोटो ले लेता हूँ एग्जाम्पल के लिए। तो ये जो है अपलोड हो रहा है अभी। तो अपलोड होने के बाद जो है यहाँ पे जो है ये फ़ोटो आ जाता है, ठीक है। तो आप इसको जो है क्या कर सकते हो, इस इस पे क्लिक करके उसके बाद जो है इस पे जो है पेंसिल के आइकॉन पे क्लिक करना है और पेंसिल के आइकॉन पे क्लिक करके यहाँ से जो है आपको जो है क्या करना है, अगर आप जो है जो भी पोस्ट करते हो उसका यहाँ पे टाइटल देना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे जो है आपको टाइटल देना है, जो भी पोस्ट हो आपका, और टाइटल क्यों देना है वो भी चीज़ मैं अभी आपको बताऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आपको पूरा नाम, पूरा टाइटल देना है, ठीक है, जो भी आपका पोस्ट हो। उसके बाद जो है यही सेम टू सेम जो है नीचे में डाल देना है। और ये जो फ़ोटो है पीछे, इसका जो है साइज़ कितना बड़ा करना है वो चीज़ यहाँ से आप कर सकते हो। अगर मीडियम में रखना है तो मीडियम ही में आपको रखना है, ठीक है। तो चलिए ये तो चलिए इस चीज़ को हम क्या कर देते हैं अपडेट। और उसके बाद जो है यहाँ पे जो है हो चुका है। तो यहाँ पे जो है मैं आपको बताना चाहूँगा कि पोस्ट के अंदर जो है टाइटल देने से आपको ये फ़ायदा होगा कि अगर कोई गूगल पे सर्च करता है तो उसके सामने आपका फ़ोटो भी आ सकता है, ठीक है। जब आपका फ़ोटो जो जाएगा तो फ़ोटो पे जब क्लिक करेगा तो वो डायरेक्ट जो है आपके वेबसाइट पे भी आ सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आपको पोस्ट लिखना है। और जो है आपको करना क्या है कि इसके बाद जो है आपको जो है इसको जो है नीचे की ओर ले आना है। उसके बाद फिर तो जैसे कि यहाँ पे आ गया है, अब उसके बाद जो है यहाँ पे आपको कुछ लिखना है, ठीक है। तो चलिए मैं लिख देता हूँ, क्योंकि मैं कॉपी किया था तो मैं अभी पेस्ट कर दिया हूँ, ठीक है। अगर आपको दूसरा इमेज यहाँ पे लाना है नीचे की ओर तो आपको करना क्या है कि फिर इसको नीचे की ओर ले आना है और उसके बाद जो इसी पे क्लिक करना है और उसके बाद जो है फिर यहीं अपलोड फॉर्म कंप्यूटर पे क्लिक करने के बाद फिर आपको जो है ब्राउज़र पे जो है क्लिक करना है।
ब्राउज़र पे क्लिक करने के बाद जो है जो भी आपके गैलरी में जो है फ़ोटो होगा उस फ़ोटो को यहाँ से ले लेना है। तो एग्जांपल के लिए मैं यहाँ से कोई भी फ़ोटो उठा रहा हूँ सिर्फ आपको बताने के लिए। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि नीचे में जो है दूसरा पोस्ट आ चुका है। अब जो है हम करेंगे क्या यहाँ पे कि इसको जो है फिर से क्या करेंगे, इसके नीचे जो है हम कुछ लिखेंगे, ठीक है। तो चलिए मैं जो है पेस्ट किया हूँ वो फट, तो चलिए यहाँ पे जो है मैं पोस्ट किया हूँ तो यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो नीचे में भी लिखा गया, ठीक है। अगर उसके बाद जो यहाँ से इसी तरीके से लिखना है, इसी तरीके से जो है आपको फ़ोटो डालना है, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पे अब आपको करना क्या है कि आपको जो है लेवल आपको देना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है क्या है कि मैं इसका टाइटल दिया हूँ Youtube चैनल कैसे बनाए, ठीक है। तो तो इसका जो है लेवल जो होता है क्या होता है, चलिए मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। तो यहाँ पे जो है हम डालेंगे Youtube टिप्स, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि मैंने डाल दिया है Youtube टिप्स। अब उसके बाद जो है ये जो है लेवल हो चुका है, ठीक है। और उसके बाद जो है यहाँ पे अब आपको करना क्या है कि यहाँ से आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ जो है यहाँ पे लोकेशन भी आप सेट कर सकते हो, परमा लिंक है। उसके बाद जो है पब्लिशेड ऑन, ये सब चीज़ आपको नहीं भी करोगे आप तो भी चलेगा, ठीक है, मगर इतना आपको कर लेना है, ठीक है। और उसके बाद जो है यहाँ पे एक सेटिंग का ऑप्शन है, तो चलिए यहाँ पे देख लेते हैं सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करके। तो यहाँ पे ये सारा ऑप्शन जो है आ जाता है, ठीक है। तो चलिए ये जो है इतना आप समझ जाते हो। उसके बाद जो है अब आपको करना क्या है कि यहाँ पे जो है एक ऑप्शन आता है, क्या मालूम है कि आपको जो है टैग डालने का, ठीक है। मेन चीज़ होता है कि टैग, टैग वो चीज़ होता है जो कि कोई अगर सर्च करता है तो आप जो भी टैग डालोगे, अगर वो चीज़ अगर गूगल पे सर्च कर दिया तो आपका पोस्ट आ जाएगा, ठीक है। तो टैग का मतलब ये चीज़ होता है, ठीक है, उसे मेगा टैग बोला जाता है। तो यहाँ पे जो है वो ऑप्शन आता है। तो ये जो है अभी नया नया जो है वेबसाइट है, इस पर वो ऑप्शन नहीं आ रहा है क्योंकि उसको जो है एनेबल किया जाता है, ठीक है। तो उसको एनेबल कैसे करना है वो, तो वो चीज़ जो है मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। फिलहाल आपको जो है इतना सीखना है, ठीक है, अच्छी तरीके से, क्योंकि आपको जो है मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, ठीक है। नहीं तो इसमें हो जाएगा क्या कि वीडियो लंबी, तो फिर आप जो है कट खुट कर दोगे तो वैसे भी जो है आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो थोड़ा सा आपको जो है तसल्ली रखना है, वो चीज़ मैं आगे वीडियो में बताऊँगा। तो चलिए यहाँ पे जो है मेगा टैग होता क्या है वो चीज़ मैं अपने वेबसाइट पे ले जाके मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पे जो है ये चीज़ करने के बाद जो है इसको हम क्या कर देंगे, पोस्ट कर देंगे, ठीक है। तो पोस्ट करने के लिए जो है यहाँ पे जो आप देख रहे हो इस पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे जो है पब्लिश पोस्ट हो जाएगा, कन्फर्म पे फिर आपको क्लिक कर देना है।
तो जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि एक पोस्ट जो है हो चुका है। अब जो है हम इसको देखना चाहेंगे तो यहाँ से व्यू योर ब्लॉग पे क्लिक करके देख सकते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि एक पोस्ट जो है हो चुका है। अब यहाँ पे होता क्या है कि ये वेबसाइट जो है नया नया होता है तो यहाँ पे जो है ऐड आपको जो है नहीं दिखेगा। अगर आपका यहाँ पे वेबसाइट जो है पुराना होता है, कम से कम आपको जो है 20 से 25 पोस्ट जो है डालना होता है। उसके बाद जो है आपको एक डोमेन लेना पड़ता है। डोमेन लेने के बाद जो है उस पर आपको क्या करना होता है कि एडसेंस से लिंक करना होता है, ठीक है। एडसेंस से लिंक करने के बाद जो है इस पर ऐड आता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ये साइड बार है तो यहाँ पे ऐड आएगा। आप जो है नीचे लगाना चाहोगे तो नीचे आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो इस तरीके से पोस्ट दिख जाता है। बाकी अभी मैं आपको दिखाऊंगा मैं अपने वेबसाइट का पोस्ट, ठीक है, और वहाँ पे जो है मेगा टैग क्या होता है वो चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा। तो चलिए मैं इसको कर देता हूँ बैक। तो बैक होने के बाद जो है मैं अपना अभी वेबसाइट ओपन करूँगा। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये जो है मेरा वेबसाइट है और यहाँ पे जो है इस तरीके से जो है पोस्ट लिखा हुआ है। तो यहाँ पे जो है मैं इसको ओपन करके मैं अभी दिखा देता हूँ कि मेगा टैग होता क्या है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है टिकटॉक है क्या और टिकटॉक से पैसा कैसे कमाए, ठीक है। तो चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक होने के बाद जो है जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि यहाँ पे टाइटल है, ठीक है, और उसके बाद जो है ये फ़ोटो है और उसके बाद जो है मैं नीचे पोस्ट में जो है लिख रखा हूँ और उसके बाद जो है नीचे तक आपको जो है दिख जाएगा। लेकिन आपको मैं एक चीज़ दिखा देता हूँ, ये सारा जो है लेवल है, जितने भी पोस्ट अगर आप जो है यहाँ पे डालोगे तो सभी पे जो है आप अपना लेबल दे सकते हो, ठीक है। और उसके बाद जो है इसमें जो है मेगा टैग जो है होता क्या है, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे जो है होता क्या है कि ये जो है सर्च डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसी को जो है मेगा टैग जो है नाम का एक ऑप्शन है जो कि इसमें जो है ऑन किया जाता है, ठीक है। तो वो जो है मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए मैं इस पर अभी क्लिक कर देता हूँ। तो मेगा टैग में जो है आपको करना क्या होता है, डिस्क्रिप्शन जो है देना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है डिस्क्रिप्शन में आप जो है जो भी कुछ लिख सकते हो अपने पोस्ट से रिलेटेड। अगर वो चीज़ अगर गूगल पे सर्च होता है तो हो, होगा क्या वहाँ पे कि आपका पोस्ट जो है तुरंत के तुरंत आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब जो है मैं अपना इस वेबसाइट का थीम दिखा देता हूँ कि कैसा है इसका लुक, ठीक है। तो यहाँ पे हम जो है क्लिक करेंगे व्यू योर ब्लॉग पे। तो ये जो है मेरा वेबसाइट जो है ओपन हो चुका है। अब जो है यहाँ पे होता क्या है कि यहाँ पे जो है कैटेगरी भी ऊपर में दिया जाता है, जैसे कि यहाँ पे affiliate marketing tips, YouTube tips, website tip और अर्निंग ऐप, ठीक है। तो यहाँ पे ये सब चीज़ जो है लगाना पड़ता है। बाकी जो है यहाँ पे मैं अभी डोमेन नहीं ले रखा हूँ। डोमेन लेने के बाद जो है यहाँ पे एडसेंस को लिंक करूँगा, उसके बाद जो है यहाँ मेरे वेब मेरे भी वेबसाइट पे ऐड दिखेगा, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पे लोगो है, और उसके बाद कोई भी यूज़र आता है तो यहाँ पे सर्च करेगा, ठीक है। तो यहाँ आपको जो है दिख जाता है ये सब चीज़। और उसके बाद जो है यहाँ पे अबाउट है, उसके बाद यहाँ पे सोशल जो है पुलिंग है, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पे जो है साइड बार में पॉपुलर पोस्ट है। और उसके बाद जो है नीचे जब आते हो तो यहाँ पे जो है आप जिस तरीके का चाहोगे कस्टमाइज़ करना उस तरीके का कस्टमाइज़ कर पाओगे, ठीक है। लेकिन उसके लिए आपको जो है सीखना पड़ेगा स्टेप बाय स्टेप, क्योंकि अगर मैं पूरे ब्लॉग के बारे में अगर आपको समझाने लगूंगा तो ये वीडियो कम से कम हो जाएगी पाँच घंटे की, ठीक है। तो पाँच घंटे जो है कोई भी नहीं देख पाएगा। तो इसके लिए जो है मुझे स्टेप बाय स्टेप जो है आपको सिखाना पड़ेगा। और इस पर जो है डेली के डेली जो है मैं वीडियो अपलोड करता हूँ, जिसमें आपको जो है ब्लॉगिंग से रिलेटेड और Youtube से रिलेटेड मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो पोस्ट इसमें जो है लिखने का तरीका मैं आपको जो है बताया हूँ, जिस तरीके से उस तरीके से आपको लिखना है और पोस्ट करना है। और उसके बाद जो है मैं आपको जो है अगले वीडियो में आपको मेगा टैग को जो है ओपन करके मैं दिखाऊंगा कि उसमें जो है कैसे ऑन किया जाता है, ठीक है। वो चीज़ अगर एनेबल कर लोगे तो आप जो है बहुत ही फ़ायदे में रहोगे, ठीक है। होगा क्या कि गूगल पे जो भी सर्च करेगा और जो है सर्च डिस्क्रिप्शन में जो आप लिखोगे वो चीज़ सर्च होके आ जाएगा। तो वैसे में जो है आपका पोस्ट जो है वायरल होगा और वैसे में जो है आप लाखों की अर्निंग कर सकते हो, क्योंकि online earning करने के लिए दो ही तरीका है, ठीक है। या तो पहला Youtube है या दूसरा जो है Blogger है, ठीक है। ये दोनों जो है गूगल का ही प्रोडक्ट है और वैसे भी जो है गूगल के प्रोडक्ट पे ज़्यादा विश्वास करते हैं लोग। तो इसी चीज़ के बारे में जो है मैं आपको इस चैनल पे बताता हूँ। तो वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को Like कर देना, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो इस चैनल को Subscribe कर लेना, क्योंकि आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं अगले वीडियो में।